कांग्रेस जो है ईमानदारी से काम नहीं कर रही है, ग्राउंड लेवल पर नहीं उतर रही है और वो बार बार यही अपील कर रहे थे कि आपको काम करने की जरूरत।
गांधी परिवार से हटके किसी और चेहरे की आवश्यकता है। यहाँ पर सचिन पायलट, हार्दिक पटेल या कोई और बड़े नेता यहाँ पर हो सकते।
बीजेपी को अगर कोई हरा सकता है तो वो कांग्रेस है। तो यहाँ पर सचिन पायलट तो है अपनी तरफ से पूरा साथ दे रहे हैं कांग्रेस
और बड़े बड़े चुनाव से पहले अपने युवा नेताओं को, बड़े नेताओं को बीजेपी अपने खेमे में शामिल करने के लिए पुरजोर कोशिश।
के। राजनीति में रिश्ते जो है पल पल बदलते ही रहते हैं। तो अब।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life. कई दिनों से कांग्रेस को लेकर लगातार सरदर्दी बढ़ गई है। जी हां, कांग्रेस की सरदर्दी चिंतन शिविर से शुरू हुई थी। कई दिनों से चिंतन शिविर का जो है माहौल बन रहा था, बैठक बन रही थी, लेकिन रिजल्ट जो है वो आया या नहीं वो तो समझ नहीं आया। लेकिन आज जो कांग्रेस के साथ हुआ उस रिजल्ट को देखकर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि उस चिंतन शिविर का कोई फायदा ही नहीं हुआ। उसके बारे में हम बात करेंगे कि आखिर कांग्रेस को कहाँ इतनी बड़ी हार मिल रही है, उसके बारे में हम बात करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी। अ, सबसे पहले हम बात करेंगे दीपक सर से हमारे साथ हैं। अ, सबसे पहला सवाल सर मेरा आपसे रहेगा, जिस तरह से कांग्रेस का चिंतन शिविर हुआ, तीन दिन का बैठक हुई, कई ऐसे सवाल जवाब हुए, अ, बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिनको सुलझाने की कोशिश की गई, वहीं सचिन पायलट, अशोक गहलोत भी मौजूद थे। लेकिन उसी बीच एक खबर आज सामने आती है और एक खास खबर जिसमें कांग्रेस के एक नेता हार्दिक पटेल हैं, इस्तीफा दे देते हैं। क्या हम इसे ये समझें कि कांग्रेस को जीत से पहले एक बड़ी हार मिल गई या मैदान में खड़े होने से पहले एक बड़ी हार मिल गई जो आज हुआ, उसके बाद अब कांग्रेस का क्या रुख जो है वो मोड़ लेगी, आपको क्या लगता है?
देखिए, सबसे पहले तो कांग्रेस पिछले पांच राज्यों में जिस तरीके से उनके प्रदर्शन रहे थे उसको देखकर काफ़ी रणनीतियां बना रही थी अपने बड़े-बड़े नेताओं को लेकर, और जो युवा नेता हैं उन पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। जो उदयपुर में इस समय कांग्रेस चिंतन शिविर हुआ था लास्ट तीन दिन, तीन दिन का, वहाँ पर हम सभी ने देखा कि सचिन पायलट को काफ़ी अहम भूमिका दी गई थी। चालीस से पचास परसेंट युवा थे, उनकी अहम भूमिका थी। लेकिन दूसरी तरफ गुजरात के चुनाव की अगर बात करें तो हार्दिक पटेल ने बहुत बड़ा झटका दिया। और दूसरा बात करें, शक्ति सिंह का एक बयान सामने आता है जो कांग्रेस के बड़े आला अधिकारी नेता हैं, उन्होंने साफ कहा कि इस समय हार्दिक पटेल जो भी बातें कह रहे हैं वो कह तो अपने मुंह से रहे हैं, लेकिन बीजेपी सब उनको लिख के दे दी, यानी कि बीजेपी इन, इन सब के पीछे रणनीति है। और बड़े-बड़े चुनाव से पहले अपने युवा नेताओं को, बड़े नेताओं को बीजेपी अपने खेमे में शामिल करने के लिए पुरजोर कोशिश कर रही है। तो इसलिए सचिन पायलट इस समय चर्चाओं में है। क्या राजस्थान चुनाव से पहले सचिन पायलट भी हार्दिक पटेल या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने एक समय पर जो, जो कदम उठाए थे, बीजेपी का दामन थाम लिया था, क्या वैसे ही कदम सचिन पायलट उठा सकते हैं? हार्दिक पटेल देखा, इससे पहले जाखड़ ने भी यहाँ पर इस्तीफा दिया था। तो कई आला अधिकारी नेता जब यहाँ पर इस्तीफा देते हैं तो इससे बवाल तो मचता है खेमे में। अब ना सिर्फ हार्दिक पटेल, उनके जितने सहयोगी, समर्थक, नेता जो उनके सपोर्ट में रहते थे वो भी कांग्रेस का कहीं ना कहीं साथ छोड़ते नजर आ सकते। तो कांग्रेस को इससे और झटके लगेंगे अभी।
और झटके लग सकते हैं। और एक बड़ी हार जो कांग्रेस की है वो अब देखने को मिली। अभी तक कांग्रेस जो है मैदान में नहीं आई थी और पूरी तैयारी कर रही थी। बैठक चिंतन शिविर नौ साल बाद हुआ, पूरी तैयारी से हिम्मत जुटाकर कांग्रेस ने जो कोशिश की, लेकिन जिस तरह से hardikpatel को आज हमने देख लिया, इतना बड़ा ट्वीट देकर उन्होंने अपने इस्तीफे की बात कही, सचिन पायलट की आपने भी बात कही, लेकिन जिस तरह से आप भी बोल रहे हैं कि सचिन पायलट को लेकर भी कांग्रेस का एक बड़ा डर है, अगर कांग्रेस को सचिन पायलट छोड़ देते हैं तो उसके बाद कांग्रेस को क्या देखने को मिलेगा? क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत अच्छे नेता जो हैं कांग्रेस के वो छोड़कर जा चुके हैं, कांग्रेस अकेली पड़ रही है। क्या रणनीति में खड़े होने के लिए सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी ही काफी हैं या इन्हें जो है आगे और नए प्लान्स पर जोर देना चाहिए?
देखिए, आपने कहा राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी काफी है। ये आपने पिछले पाँच राज्य या फिर अगर बाकी राज्यों के भी चुनाव के अगर नतीजे देखें तो वहाँ साफ पता चलता है कि इनसे नहीं हो पा रहा। अब बड़े नेता, बड़े अलग चेहरे, गांधी परिवार से हटके किसी और चेहरे की आवश्यकता है। यहाँ पर सचिन पायलट, हार्दिक पटेल या कोई और बड़े नेता यहाँ पर हो सकते हैं। लेकिन सचिन पायलट को अगर बात करें, कांग्रेस चिंतन शिविर के बाद बहुत बड़ी खुशखबरी दी थी, जो युवाओं को लेकर समर्थन था, जो एक एक तरीके से काम को लाना चाहते थे युवाओं के दम पर, वो कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने उनको इजाजत दे दी, तो शायद सचिन पायलट उससे काफी खुश नजर आए। और अभी तक जो जो वायदे किए थे वो सारे वायदे पूरे होते नजर, नजर आ रहे राजस्थान चुनाव से पहले। लेकिन दूसरा गुजरात चुनाव पर भी इनको पैनी नजर रखनी है, राजस्थान चुनाव पर भी नजर रखनी है, क्योंकि जहां जहां इनकी सरकार है, जैसे राजस्थान में, वहां तो अपनी सत्ता बचाना चाहेंगे और जहां नहीं है वहां पर भी अपने पांव पसारना चाहेंगे। लेकिन वहां पर हार्दिक पटेल ने इनको बहुत बड़ा झटका दे दिया है। अब सारा कह सकते हैं कि मीडिया की कवरेज सचिन पायलट को लेकर भी होगी। क्या राजस्थान चुनाव से पहले सचिन पायलट अगर ऐसा कुछ करते हैं तो रीजन अभी तक नहीं मिल रहा। सचिन पायलट अगर करते हैं तो क्या बीजेपी में जाएंगे या अलग खेमा शुरू होगा, तो वो अलग मसला रहेगा।
बिल्कुल अलग मसला रहेगा। और देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस पूरी कोशिश कर रही है कहीं ना कहीं सचिन पायलट को रोकने की, जैसे युवाओं नेताओं को सपोर्ट करने की वो कोशिश कर रहे हैं, उनका समर्थन कर रहे हैं, तो उससे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं सचिन पायलट को रोकने की कोशिश कर रहे हैं कि सचिन पायलट का जिस तरह से डर है कि अब वो छोड़कर ना चले जाएं, तो जिस वजह से जो है अब हार्दिक पटेल छोड़कर चले गए हैं, वहां उनकी हार उन्हें देखने को मिली, क्योंकि एक जगह उन्होंने फोकस किया लेकिन दूसरी जगह वो फोकस करना भूल गए। अब इसी बीच हम बात करेंगे, हमारे साथ हमारी सहयोगी मौजूद है मेघा, हमारे साथ मौजूद है। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेघा हमारे प्रोग्राम में। मेघा, हमारा सवाल रहेगा, जिस तरह से आज हार्दिक पटेल ने एक बड़ा झटका कांग्रेस को दिया, कांग्रेस की एक बड़ी हार हो चुकी है आज, कहीं ना कहीं जिस तरह से चिंतन शिविर में उन्होंने अपने चुनाव को लेकर एक बड़ी रणनीति लेकर वो चले थे, कितने प्लान्स उन्होंने बनाए, जिम्मेदारियां बनाई, लेकिन हार्दिक पटेल जो है चिंतन शिविर में पहुंचे ही नहीं। नाराजगी उन्होंने उनकी पहले ही दिख गई थी जहां उन्हें पहुंचना था, लेकिन वहां नहीं पहुंचे। उसके बाद अचानक से इस तरह से इस्तीफा देना कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा झटका है। आप इस बात पर क्या कहना चाहते हैं? क्या हार्दिक पटेल ने, क्या उनकी क्या ऐसी निजी नाराजगी थी कांग्रेस को लेकर?
सचिन पायलट की तरह उनके साथ भी जो है पार्टी में होने के बाद भी बगावत की जाती थी, तो वो क्या एक बड़ा रीजन रहा?
देखिए, रीजन यही रहा है क्योंकि हार्दिक पटेल लगातार कांग्रेस से अपील कर रहे थे, गुजरात कांग्रेस कमेटी से, कि आप काम कीजिए। यहाँ पर गुजरात चुनाव में अभी वक्त नहीं है ज्यादा बचा हुआ, छह महीने का वक्त है। उससे पहले भी लगातार हार्दिक पटेल के बयान आ रहे थे कि कांग्रेस जो है ईमानदारी से काम नहीं कर रही है, ग्राउंड लेवल पर नहीं उतर रही है। और वो बार बार यही अपील कर रहे थे कि आपको काम करने की जरूरत है और मेरी बात जो है कहीं ना कहीं कांग्रेस कमेटी में मानी नहीं जा रही है, रखी नहीं जा रही है। और वो जो गैप दिख रहा है, कम्युनिकेशन गैप, उसकी वजह से कहीं ना कहीं कांग्रेस और हार्दिक पटेल में मिसअंडरस्टैंडिंग जो है बहुत पहले से चल रही थी। और ये विवाद आज का नहीं, आज ये इस्तीफा आया है तो कहीं ना कहीं झगड़े जो है बहुत पहले से चल रहे थे, जिसे सुलझाने की कोशिश नहीं की गई। यहाँ पर इन झगड़ों को वैसे ही रहने दिया। यहाँ पर जिस तरह से हार्दिक पटेल के बयान सामने आ रहे थे, बहुत दिनों से वो कह रहे थे कि कांग्रेस अच्छा काम नहीं कर रही, आला कमान जो है इस पर ध्यान नहीं दे रही है, गुजरात में इलेक्शन होने वाले हैं, आप ग्राउंड पर उतरिए। लेकिन इन बातों को नजरअंदाज किया जा रहा था और देखने को मिला कि हार दार कर जो है हार्दिक पटेल को कांग्रेस का साथ छोड़ना पड़ा।
साथ छोड़ना पड़ा और साथ छोड़ने से क्या फर्क पड़ा उसके बारे में हम बात करेंगे। हमें ये चीज, ये रीजन तो पता लगा कि आखिर हार्दिक पटेल को क्या परेशानियां जो है वो सामना कर रहे थे और हाल ही में हार मानकर उन्होंने भी कांग्रेस का साथ छोड़ दिया। लेकिन जिस तरह सवाल मेघा उठ रहा है कि हार्दिक पटेल के बाद सचिन पायलट एक बहुत बड़ा नाम आएंगे कि शायद अब इनकी बारी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कांग्रेस की तरफ से सचिन पायलट को कई नाराजगी का सामना करना पड़ता है, कई ऐसी नाराजगी जिसमें सचिन पायलट को लेकर भी बातें नहीं सुनी जाती, नहीं समझी जाती। आ, हाल ही में फिर अशोक गहलोत और सचिन पायलट को देखकर आपने देखा कि पूरे चिंतन शिविर में अलग ही वो बैठे, बगावत दोनों में देखने को मिली। तो क्या सचिन पायलट की तरफ से भी आपको ऐसा लगता है, क्या श्योरिटी आप कह सकते हैं कि सचिन पायलट जो है अब कांग्रेस का साथ छोड़ सकते हैं?
देखिए, सचिन पायलट को लेकर इस तरह की खबरें आ रही थी कि वो सीएम पद की दावेदारी पेश कर रहे हैं। देखिए, कांग्रेस आगे चलकर अगर उनकी बात नहीं मानता है, क्योंकि वो अपनी तरफ से क्लियर कर दिया कि आने वाले चुनाव में एक साल में राजस्थान में चुनाव है, अगर उन्हें सीएम चेहरे के लिए नहीं उतारा जाता है तो फिर वो दूसरा विकल्प देखेंगे, ऐसी यहाँ पर अटकलें लगाई जा रही। लेकिन फिलहाल अभी देखने को मिल रहा है कि सचिन पायलट जो है राहुल गांधी की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं रैली में, अशोक गहलोत की उन्होंने तारीफें की है, नीतियों की तारीफें की है कांग्रेस की। तो कांग्रेस के साथ और बीजेपी के सवाल पर भी उन्होंने यही कहा था कि बीजेपी को अगर कोई हरा सकता है तो वो कांग्रेस है। तो यहाँ पर सचिन पायलट तो है अपनी तरफ से पूरा साथ दे रहे हैं कांग्रेस का, लेकिन आगे चलकर कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि देखिए राजनीति में रिश्ते जो है पल पल बदलते ही रहते हैं। तो अभी अगर उन्होंने दावेदारी पेश की, अगर उस पर सोच विचार नहीं किया जाता है कांग्रेस की तरफ से, अगर कुछ उस पर फैसले नहीं लिए जा सकते, तो आगे चलकर कुछ भी हो सकता है।
बिल्कुल, आगे चलकर कुछ भी हो सकता है। जिस तरह के फैसले चल रहे हैं, जिस तरह से जो है कांग्रेस में आपसी विवाद देखने को मिल रहे हैं, चाहे सचिन पायलट हो चाहे अशोक गहलोत हो, लेकिन जिस तरह से अभी माहौल जो है ठीक चल रहा है, अगर कुछ भी आगे जो है आपसी बातें नहीं सुनी जाती, समझी जाती, तो हो सकता है वहां पर काम बिगड़ जाए और सचिन पायलट जो है वो जो कांग्रेस का साथ छोड़ सकते हैं। हार्दिक पटेल के बाद एक बड़ा झटका जो है कांग्रेस को मिला है। देखने वाली बात ये होगी कि क्या अब कांग्रेस हार मानती है या हिम्मत करके फिर से खड़ी होती है और आगे जो है चुनावों के लिए निकलती है, क्योंकि अभी राजस्थान के चुनाव, विधानसभा चुनाव बाकी हैं, आगे उन्हें कई राज्यों में जो है अपनी सरकार बनानी है जिसकी प्लानिंग जो है वो कर चुके हैं। लेकिन वही देखने वाली बात होगी। अपडेट्स लगातार जो भी आएंगे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, उसके लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए next9life।